बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और यमी सा Hara bhara keema, जिसको आप मटन, बीफ या फिर चिकन किसी में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर बड़े के गोश्त में बना रही हूँ, कीमे में। तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, टेस्टी और यमी सा बनता है, आप ज़रूर इसे बनाएं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले 250 ग्राम मैं लूँगी कीमा। तो कीमा बहुत ज़्यादा बारीक मशीन का निकला हुआ कीमा नहीं होना चाहिए, तभी इसका टेक्सचर और टेस्ट अच्छा आता है ये ग्रीन कीमे का। तो ये हाथ से कूटा हुआ कीमा है, थोड़े मोटे मोटे से चंक्स है। तो इसको अच्छे से धो के साफ़ करना है। फिर यहाँ पर एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक। मैं यहाँ एक टीस्पून ले रही हूँ, आप टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं नमक। तीन टेबल स्पून भर के हम यहाँ पर लेंगे फ्रेश दही और ये सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स करना है, मैरिनेट करना है कीमे को। मैरिनेशन से टेस्ट बढ़ जाता है, लेकिन अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप इसे डायरेक्ट भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर इसको सारी चीज़ को हम अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट होने के लिए रखेंगे और मैरिनेशन से टेस्ट बढ़ता है, इसके लिए आपके पास कम टाइम हो तो 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट कर लें। यहाँ पर हरा मसाला तैयार करना है, उसके लिए यहाँ पर हम लेंगे ढेर सारा हरा धनिया, कम से कम आधा कप यहाँ पर हरा धनिया लेना है, पाँच से छः पुदीना के पत्ते लेना है और सात से आठ मैं हरी मिर्च ले रही हूँ। ये तीखी वाली हरी मिर्च है, आप टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो हरी इलायची लेना है, छोटी वाली इलायची लेना है दो, और बड़ी इलायची का जो बीज होता है बस वही लेना है और थोड़ा सा ही लेना है, पूरी बड़ी इलायची का बीज नहीं लेना है। और 10 से 12 काली मिर्च लेना है और इसका बिल्कुल फ़ाइन सा पेस्ट बनाना है ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के। और इस hare मसाले को भी हम साइड में रखेंगे। फिर प्रेशर कुकर में हम तेल को गरम करेंगे। तो यहाँ पर तेल आधा कप लेना है। तो तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो यहाँ पर 250 ग्राम ही है यहाँ पर प्याज, जितना कीमा लेना है उतनी प्याज लेना है। और इसको चॉपर में डाल के बिल्कुल फ़ाइन सा चॉप करना है, बिल्कुल बारीक चॉप कर लें, उससे कीमे में जो टेक्सचर है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो जब ये प्याज हमारी हल्की पिंक होने लगे, प्याज पिंक हो जाए तो इसमें दो टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि अदरक लहसुन का जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म ना हो जाए। तो जब अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल ख़त्म हो जाएगी तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे कीमा जो हम मैरिनेट करके रखे हैं। देखिए ये बहुत ही अच्छे से भुन गया है। तो कीमा पूरा ऐड करना है और इसकी बहुत ही अच्छे से भुनाई करना है। इसको आपने जितना अच्छे से भुनेंगे तो टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। बस इसको लगातार चलाते हुए पकाना है और इसमें पानी वगैरह नहीं डालना है क्योंकि कीमे में से भी पानी रिलीज़ होगा।
बस इसको लगातार चलाते रहना है थोड़ी थोड़ी देर पे, और जब इसमें से पानी रिलीज़ होगा तो इसको अच्छे से ड्राई कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए पानी बहुत ही अच्छे से ड्राई हो गया, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहेगा। तो जो ग्रीन पेस्ट हम बना कर रखे वो पूरा ऐड करेंगे और ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ये कीमा है ना थोड़ी थिक साइड पे रहता है, लेकिन आप ग्रेवी रखना चाहते हैं तो थोड़ी सी ग्रेवी रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं बनाना है, नहीं तो ये अच्छा नहीं लगेगा। बस इसको हरा मसाला डालने के बाद जो हरी धनिया हरी मिर्च का जो हम पेस्ट बनाए थे, फिर इसका हम प्रेशर लगाएंगे और इसको पकने देंगे कीमे को गलने तक। तो यहाँ पर देखिए गैस के फ्लेम को नेचुरली रिलीज़ होने देंगे। जब ये अच्छे से तो कीमा गल जाना चाहिए, उतना ही पकाना है। तो ये देखिए ज़बरदस्त हमारा कीमा बनकर तैयार है और ये अच्छे से गला हुआ होना चाहिए। फिर इसको हम साइड में रखेंगे, इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। तो पैन में हम डालेंगे एक टेबल स्पून देसी घी, आप उसमें बटर भी डाल सकते हैं और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के बस इसको डायरेक्ट कीमे में डाल देना है। और फिर लास्ट में हम इसमें एक टीस्पून डालेंगे गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। और फिर फ्लेम को हम ऑन करेंगे और दो से तीन मिनट तक बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इसको पकाएंगे। बहुत तेज़ फ्लेम पे नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट के लिए इसको पकाना है ताकि जो गरम मसाला हरा धनिया है उसका जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छे से पूरे कीमे में आ जाए। और यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं और ज़बरदस्त हमारा कीमा बनकर तैयार है। बस इसको सर्व करेंगे। ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आप इसे बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे। और इसको आप नान, पराठा, कुलचा या फिर रोटी चावल किसी से भी सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। उम्मीद है कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब सब सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।